नमस्कार मैं आजे आपका स्वागत करता हूँ और आप देख रहे हैं न्यूज आप तक 24 मद्द पुर्देश का हिंदी न्यूज चैनल चलिए देखते हैं मद्द पुर्देश की 25 मुख खबरों को लेकिन उससे पहले कमेंट करके हमें बताईए कि आप न्यूज किस जिले से देख रहे हैं साथ ही वीडियो को लाइक शेर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले हमारे फेस्बुक पेज को भी फॉलो करना ना भूले जिसका लेंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है इंदौर में असली के नाम पर बिक रहा 800 लीटर मिलावटी घी खाद्य विभाग ने किया जब इंदौर जिले में मिलावट खोरी की घटनाएं लगातार सामने आ रही है यहां असली के नाम पर मिलावटी खाद्य पदार्थ की बिक्री बड़ी मात्रा में की जा रही है गट दिवस खाद्य विभाग ने मिलावटी घी की आशंकता में एक गोदाम पर छापा मारा था और वहां से सैंपल लिये थे जिसकी रिपोर्ट में घी में मिलावट पाई गई अधिकारियों के मुताबिक गत माह विभाग को शिकायत करता से सूचना मिली थी कि राजस्थान की एक घी निर्माता फर्म बाल गोपाल डेरी प्रोडक्स रनपुर कोटा द्वारा घी को इंदोर के संचार नगर स्थित मार्केटिंग फर्म श्री कुबेर इंटरप्राइजिस के माध्यम से बेचा जा रहा है मध्यप्रदेश शत्तीसगड में महिला अभ्यर्थियों के लिए अगनिवीर सेना भरती रैली यह भरती मध्यप्रदेश के जबलपुर समेत 15 जिले में होगी जिसमें अनूप्पुर, बाला घाट, डिंडोरी, कट्नी, मंडला, मौगंज, महर, रीवा, सतना, सिवनी, शेहडोल, सीधी, सिंगरॉली और उम्रिया शामिल रहेंगे इसके अतिरिक मध्यप्रदेश और 36 गड़ के सभी जिलों की महिला अभ्यर्थियों के लिए अगनिवीर महिला मिलिटरी पुलीस, जनरल ड्यूटी के लिए अगनिवीर सेना भरती रैली का आयोजन किया जाएगा महीला और पुरुष अभ्यर्थियों के लिए भर्ती रैली का आयोजन 6 नवंबर से 14 नवंबर तक रानी दुर्गावती विश्व विद्याले शारेरिक शिक्षा विभाग ग्राउंड में किया जा रहा है अभ्यर्थियों की डौड रात के दो बजे से होगी आधार कार्ड से जुड़ा मोबाइल नंबर लाना अनिवार्य होगा साथ हाई अग्निवीरों को भार्तिय नौसेना में अपने 4 साल के पूरे कार्यकाल के दौरान विवा करने की अनुमती नहीं होगी ग्वालियर में नियंत्रण के दावे हो रही है फेल 17 नए डेंगू केस मिले इनमें 70 प्रतिशत बच्चे ग्वालियर स्वास्थे विभाग डेंगू पर प्रभावी नियंत्रण करने सर्वाधिक जाँच का दावा कर रहा है लेकिन हकीकत में रफ्तार कम नहीं हो रही है जिनकी उम्रत 3 साल से लेकर 16 साल तक है भले ही डेंगू की पाजिटिविटी रेट पिछले सालों के मुकाबले इस साल कम है लेकिन बच्चों के डेंगू से पीडित होने की संक्रमन दर में इजाफा हुआ है ग्वालियर में फालका बाजार में वनवे का पालन नहीं करा पा रहा प्रशासन जाम में फंस्ते हैं, स्कूली बच्चे और कारोबारी ग्वालियर में रामंदिर 14 से 6 परवाला पुल तक करीब 500 मीटर लंबे फालका बाजार वनवे है लेकिन ट्रैफिक पुलीस का अमला इसका पालन नहीं करा पाता लड़कियों का बड़ा निजी स्कूल इसी मार्ग है लेकिन जाम के कारण बच्चों को घंटो परेशान होना पड़ता है इस मार्ग पर खानपान के बड़े प्रतिष्ठानों के अलावा मिठाई गजक और सजावट वकपड़े की बड़ी दुकाने है खरीदारों को सड़क पर वाहन पार्क करके खरीदारी करने जाना पड़ता है पार्किंग इस बाजार की बड़ी समस्या है सिंधिया राजगराने के सरदार फालके के नाम पर बसे इस बाजार की कई गलियों में रहवास है इन लोगों को बाजार में जाम से रोजाना दोचार होना पड़ता है इन दौर में मंदिर ने गुंबज हटा कर फ्लायोवर को दी रा, धाई लाक वाहनों का रास्ता होगा आसान इन दौर शहर के अलग-अलग इलाको भंवरकुआ, लवकुष चौराहा, फूटी-कोठी और खजराना में बने फ्लायोवर सीम डॉक्टर मोहन यादव के हातों जल्द ही शुरू होने जा रहे है एबी रोड स्थित भंवरकुआ चौराहे पर फ्लायोवर का निर्मान पूरा हो चुका है इसके बाद वाहनों का आवागमन शुरू हो जाएगा फ्लायोवर की एक भुजा में मंदिर की बाधा थी, इस वज़ह से कुछ समय काम प्रभावित रहा बाद मंदिर का गुम्बज हटा कर फ्लायोवर को रह दी गई गुम्बज हटाने के बाद स्पान की लांचिंग कर निर्मान पूरा किया गया लोकारपन के बाद चौराहे पर हर दिन करीब धाई लाख वाहनों की रा आसान होगी बंटोगे तो कटोगे 25 वर्ष बाद हमारे बच्चों के लिए खत्रा UPCM योगी के समर्थन में बोले विज्जवरगिय इंदोर में भाजपा के वरिष्ठ नेता और प्रदेश के कैबिनेट मंत्री कैलाश विज्वरगिय ने उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनात के बंटोगे तो कटोगे बयान का समर्थन करते हुए कहा कि जिस प्रकार से देश की डेमोग्राफी बदल रही है 25 वर्ष बाद हमारे बच्चों के लिए बहुत खत्रा है इसलिए हमें सतर्क होना होगा विज्वरगिय ने कहा कि योगी जी ने सही कहा है बंटोगे तो कटोगे हर्याना की जन्ता ने बता दिया है कि बंटेंगे नहीं यहाँ बात विज्वरगिय ने गुरुवार राध भाजपा के प्रदेश उपाध्यक्ष जीतु जराती द्वारा इंदोर में आयोजित साध्गी गर्बा महुतसव में कही CBSA 10-12 प्राक्टिकल एक्जाम को लेकर नया नोटिस जारी सामने I-Date Central Board of Secondary Education CBSA वर्ष 2025 में होने वाले बोर्ड एक्जाम को लेकर अपनी तैयारियों में लगा हुआ है इसी कड़ी में बोर्ड ने प्राक्टिकल एक्जाम को लेकर नया नोटिस जारी किया है इस नोटिस के माध्यम से बोर्ड ने दसवी और बारहवी के लिए प्राक्टिकल डेट की जानकारी दी है शेक्षनिक सत्र 2024 से 25 के लिए दसवी और बारहवी के प्राक्टिकल एक्जाम प्रोजेक्ट वर्ख आधी 5 नवंबर से 5 दिसंबर तक होंगे इसे दो भागों में विभाजित किया गया है पहले भाग में प्राक्टिकल परीक्षा शुरू होगी CBSA प्राक्टिकल बोर्ड एक्जाम के अलावा और भी कई गाइडलाइन जारी की गई है जिसके मुताबिक दसवी के रेगुलर छात्रों का इंटर्नल एक्जाम उनके स्कूल संबंधित सब्जेक्ट के करिकुलम के आधार पर ही किये जाएंगे इस परीक्षा के लिए कोई एक्सेटर्नल एक्जामिनर नियुक्त नहीं किया जाएगा लेकिन बारहवी के प्राक्टिकल एक्जाम के लिए CBSA प्राक्टिकल और प्रोजेक्ट असेस्मेंट दोनों के लिए एक्सेटर्नल एक्जामन नियुक्त करेगा मध्य प्रदेश में निवेश आकर्शित करने अब हैदराबाद में रोड शो करेंगे मुख्यमंत्री मोहन यादव प्रदेश में निवेश बढ़ाने के लिए मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव अप्तेलंगाना की राजधानी हैदराबाद में रोड शो करेंगे। 15 और 16 अक्टूबर को होने वाले इस रोड शो के दौरान इंटरक्टिव सेशन ओन इन्वेस्टमेंट अपोचनिटी जिन मध्यप्रदेश में फार्मा, वी एफेक्स, लाइफ साइनसेज, आईटी एवा, आईटी एस और टूरिज्म जैसे महत्वपूर्ण सेक्टरों में न अतलाम शहर के मानक चौक स्थित प्रसित महालक्ष्मी मंदिर में पांच दिवसिय दीपुत्सव में भक्तो द्वारा सजावट के लिए दिये जाने वाले रुपे, आभूशन, मोती आदी से विशेश श्रिंगार की तैयारी हो गई है 17 अक्टूबर से सामगरी लेना शुरू की जाएगी पहले दिन धंतेरस पर ब्रहमा मुहूर्थ में मंदिर के पट खोले जाएंगे विशेश श्रिंगार के दर्शन भाईदूस तक लगातार किये जा सकेंगे इसके बाद श्रद्धालों को सामगरी वापस देना शुरू की जाएगी इंदौर में कहीं लेजर गन से होगा रावन वद तो कहीं पुश्पक रत पर सवार होकर आएगा इंदौर शहर में बुराई पर अच्छाई की जीत का त्योहार विजयादश्मी 12 अक्टूबर को हर्शोलास से मनाया जा रहा है इसे खास बनाने के लिए रावन दहन उत्सव समितियां पिछले एक माह से जुटी हुई है सामाजिक सरोकार के संदेश के साथ कई नवाचार भी किये गए हैं उशागंज में चलित रावन पुश्पक रत पर सवार रहेगा तो चिमन बाग का रावन गर्दन घुमा कर अट्टाहास लगाएगा चावनी में मेघनाद और कुम्पकरण के पुतलों का भी दहन होगा रामभाग में रावन की आखें गिर्गिट की तरह रंग बदलेंगी और इसका दहन लेजर गन से होगा करमचारियों के लिए खुश खबरी अक्टूबर का अग्रिम वेतन दे सकती है सरकार अच्छे से मना पाएंगे दीपावली दीपावली पर्फ को देखते हुए सरकार 11 लाग से अधिक अधिकारियों करमचारियों को अक्टूबर का अग्रिम वेतन दे सकती है वित्त विभाग ने इसके लिए तैयारी भी शुरू कर दी है मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव को इस संबंध में प्रस्ताव दिया जा रहा है अक्टूबर में कई त्योहार है वेतन एक या दो नवंबर को देने के स्थान पर अक्टूबर के 28 से 29 को दे दिया जाए ऐसा होने से वह त्योहार अच्छे से मना सकेंगे प्रदेश में नियमित अधिकारियों कर्मचारियों की संख्या 7 लाक और पेंशनरों की 4 लाक के आसपास है इने वेतन, पेंशन और भत्ते देने में लगभग 3,000 करोड रुपे लगते है प्रतिमा एक दो तारीक को वेतन का भुकतान किया जाता है जिसके लिए कोशाले में बिल 28 से 29 तारीक को लगाए जाते है दीपोट सव को देखते हुए इस बार वेतन 4-5 दिन पहले दिया जा सकता है जिससे सभी कर्मचारी अच्छे से त्योहार मना सके CM डॉक्टर मोहन यादव ने कहां उज्जैन में मल्खंब अकादमी शीग्र चालू होगी मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव गुरुवार रात उज्जैन आए वे क्शीर सागर स्टेडियम में श्री सामवरिया ग्रूप द्वारा आयोजित कुष्ती प्रतियोगिता में बतोर अतिती शामिल हुए उन्होंने उज्जैन में जल्धी मल्खंब अकादमी खोले जाने की घोशना की कहा की शीग्री ही जिमनास्टिक की भी सौगात मिलेगी उन्होंने उज्जैन के सभी 15 अकाडों को 2-2 लाख रुपए देने की घोशना की वे कुछमा दुर्गा के पंडालों में भी पहुँचे मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने अगले वर्ष गुडी पढ़वा का त्योहार पूरे प्रदेश में स्रिष्टी आरंब दिवस के रूप में मनाने को कहा है अफसरों से कहा है कि विक्रमोत्सव महाशिवरात्री से गुडी पढ़वा तक करने की तैयारी अभी से प्रारंब करें राश्ट्रिय विज्ञानिक संगम में विज्ञान और खगोल विशय से जुड़े विशयशग्यों को इसमें आमंत्रत करें अब साक्षातकार के लिए चैनित उमीद्वार कर सकेंगे आवेधन MPPSC अगले कुछ दिनों में बुलाएगा बैठक मध्यप्रदेश लोक सेवा आयोग MPPSC ने सितंबर में सहायत प्राध्यापक परीक्षा परिणाम जारी किया था अब चैनित उमीद्वारों के साक्षातकार होने है कुछ विशो में आवेधन करने की अंतिम तारीख गुरुवार को खत्म हो चुकी है जबकि कुछ में उमीद्वार के पास 26 से 29 अक्टूबर तक आवेधन करने का समय है इसके बाद पहले साथ दिन के भीतर आवेधन करने पर उमीद्वारों को 3,000 रुपए अतिरिक्थ शुल्क देना होगा इसके पश्चात 25,000 रुपए विलम शुल्क वसूला जाएगा आयोग तीन चरणों में सहायत प्राध्यापक परीक्षा करवा रहा है 9 जून को पहले चरण में 8 विश्यों में 826 पदों के लिए लिखित परीक्षा करवाई गई मध्यप्रदेश की 8,000 अवैध कालोनियों को मिलेंगे स्थाई बिजली कनेक्षन मध्यप्रदेश की 8,000 अवैत कालुनियों के रहवासियों को स्थाई बिजली कनेक्शन दिये जाएंगे इसके लिए उर्जा विभाग ने सुगम विद्युत योजना 2024 दो वर्ष के लिए शुरू की है इस योजना के तहट आवेदक या आवेदकों के समूह को निर्धारित राशी का 25 प्रतिशत आवेदन के साथ एक मुष्ट देना होगा बाकी 75 प्रतिशत राशी का भुकतान कनेक्शन चालू होने के बाद मासिक बिल के साथ ब्याद सहित देना होगा यहां राशी जमा करने के लिए दो वर्ष का समय तै किया गया है बता दे कि प्रदेश में दिसंबर 2016 तक 6077 अवेद कालूनियों को पूर्व मुख्यमंत्री शिवराज सिंग चौहान ने वैद घोशित किया था इसके बाद से अब तक 2000 से अधिक अवेद कालूनियों और विक्सती हुई है सुगम विद्युत योजना का लाब राजधानी की करीब 700 से अधिक अवेद कालूनियों को मिलेगा इनमें निवास करने वाले 5000 से अधिक परिवारों को आसानी से स्थाई कनेक्शन मिल सकेगा जिससे वह असीमित बिजली बिल से छुटकारा पा सकेंगे ग्वालियर में गेहूं का स्टाक छिपाया दो प्रतिष्ठानों पर कारवाई में 81 लाक का माल जप ग्वालियर गेहूं के अधिक्तम स्टाक सीमा और घोशना न करते हुए माल को छिपाने पर दो प्रतिष्ठानों खाद्य नागरे का पूर्ती व उपभोक्ता सरंग्षन विभाग ने कारवाई की है गुरुवार को अधिकारियों की टीम ने निरिक्षन कर जाच की जिसमें दो प्रतिष्ठानों से 81 लाख रुपे से ज्यादा का गेहूं जब्त किया गया